हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricket expert में। दोस्तों, T20 World Cup 2022 Australia में शुरू हो चुका है और फर्स्ट स्टेज के मुकाबले चल रहे हैं। ज़्यादातर मुकाबलों में बारिश ने व्यवधान डाला है और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं T20 World Cup के Super-12 के पहले मुकाबले के बारे में, जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच 22 अक्टूबर को सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाना है। यहाँ पर भी वेदर का यहाँ व्यवधान होने की संभावना है, यहाँ पर भी खराब मौसम असर डाल सकता है खेल पर। तो आज के इस वीडियो में हम वेदर अपडेट जानेंगे पहले T20 मुकाबले की, जो Super-12 में होना है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में, और सिडनी के क्रिकेट ग्राउंड पर इस मैच के दौरान कैसा वेदर रहेगा इसको हम जानने का प्रयास करेंगे। इससे पहले दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन जरूर ऑन कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो Facebook page को लाइक और फॉलो करना ना भूलिएगा। दोस्तों आइए अब हम वेदर डॉट कॉम से जानने का प्रयास करते हैं कि सिडनी में 22 अक्टूबर को मैच के दौरान कैसा वेदर सिनेरियो देखने को मिलता है। तो दोस्तों आइए अब हम देखने का प्रयास करते हैं सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के वेदर अपडेट को। 22 अक्टूबर को यहाँ पर पहला मुकाबला होना है Super-12 का इस T20 World Cup में, और इस मैच के दौरान यहाँ का वेदर कैसा रहने वाला है और मैच की क्या संभावना है, वेदर का मैच पर क्या असर पड़ेगा, इस पर नज़र डालते हैं। तो आप देख सकते हैं 22 अक्टूबर को ये मुकाबला होगा। इससे पहले आपसे मेंशन करना चाहेंगे, भारत में ये मुकाबला दोपहर के 12:30 बजे होगा, लेकिन क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का टाइम जोन भारतीय स्टैंडर्ड टाइम जोन से लगभग 5.5 घंटा आगे है, तो ऑस्ट्रेलिया में शाम के 6 बजे से ये मैच शुरू होगा। आप देख सकते हैं पूरे दिन में लगभग 80% बरसात के चांस हैं, और अगर हम इसको टाइम जोन में डाइवर्ट करें तो आप देख सकते हैं पूरे दिन बारिश के कमोबेश संभावना देखने को मिल रही है। लेकिन जब मुकाबला शुरू होगा शाम के 6 बजे के लगभग, तो यहाँ पर 80% बारिश के चांस हैं। और ये लगातार पूरा टाइम बना हुआ है, 7 बजे भी 80%, 8 बजे 70%, फिर 9 बजे 70%, इसी तरह से लगभग पूरी रात यहाँ पर बरसात के चांस हैं। तो कहीं ना कहीं ये मौसम निश्चित तौर पर परेशान करेगा इस मुकाबले में। कुछ न कुछ ओवर्स की कटौती जरूर होगी, या इवन ये भी हो सकता है कि अगर कंडीशन और बिगड़े, बरसात का और तेज़ यहाँ पर प्रभाव देखने को मिले, तो ये पूरा का पूरा मैच वॉश आउट भी हो सकता है। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में एक और ज़बरदस्त क्रिकेट कंटेंट के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।